उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए कवायद तेज हो गई है। तीन राजनीतिक दल एक नया गठबंधन बनाने की कवायद में जुट गए हैं। इस मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ BJP के वरिष्ठ नेता Vinay Katiyar जी हैं। विनय जी, सुगबुगाहट तेज है और Congress, JDU और राष्ट्रीय लोकदल, ये तीनों अब एक नया मोर्चा बनाने की कोशिश में हैं। चुनौती होगी आपके लिए?
कोई चुनौती नहीं होगी। इनका गठबंधन पहले भी रह चुके हैं और JDU का कुछ है नहीं उत्तर प्रदेश में। Congress का थोड़ा बहुत है, बाकी बची नहीं पार्टी है। बाकी अजीत सिंह का भी कुछ दो चार जिलों में कुछ प्रभाव रहा है, वो भी पिछले लोकसभा चुनाव में वो ध्वस्त हो चुके हैं। इसलिए कोई अस्तित्व नहीं इन लोगों का है, इसलिए इस गठबंधन का कोई मतलब नहीं निकलता है।
लेकिन इस गठबंधन से सबसे ज़्यादा नुकसान किसे होगा, समाजवादी पार्टी, BJP या फिर बीएसपी?
नहीं, BJP को तो नुकसान होता नहीं इससे, इस गठबंधन से। नुकसान होगा तो समाजवादी पार्टी को होगा या बसपा को होगा। BJP से तो कोई नुकसान है नहीं। और उन, उनके भी नुकसान क्या होंगे? छोटे मोटे वोट अगर कट जाएंगे तो कौन सा बड़ा नुकसान होने वाला है?
मुख्य लड़ाई आप किसके साथ देखते हैं अपनी, समाजवादी पार्टी के साथ या फिर बहुजन समाज पार्टी के साथ?
नहीं, बहुजन समाज पार्टी तो अभी सुगवाहट में आई है और मैं नहीं समझता हूँ कि उसने पाँच साल में चुनाव के बाद कोई आंदोलन किया होगा, धरना प्रदर्शन, जनता के बीच की आवाज़ उठाने का काम, बुंदेलखंड में लोग भूखमरी से मर रहे हैं, सूखाग्रस्त हो गया है, वहाँ जाने का काम तो कहीं किया नहीं। मायावती जी कहीं एक जगह भी कहीं हो तो बता मैं।
आपने मुद्दे की बात की है, पिछले कुछ दिनों से अयोध्या मुद्दा, राम मंदिर के निर्माण का मुद्दा जिस तरह सुर्खियों में आया, फिर से हलचल देखी गई, पत्थर तराशने का काम भी वहाँ तेज़ दिखाई दिया और संघ प्रमुख मोहन भागवत ने पिछले दिनों जिस तरह बयान दिया, क्या उत्तर प्रदेश चुनाव में राम मंदिर का मुद्दा ही बड़ा मुद्दा होगा या फिर प्रधानमंत्री जिस तरह सबका साथ सबका विकास और डेवलपमेंट की बात करते हैं तो विकास बड़ा मुद्दा होगा?
देखिए, विकास ही बड़ा मुद्दा होगा। राम जन्मभूमि का मुद्दा हम बनाने वाले नहीं हैं और कारण ऐसा है कि वो तो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है और जो भी उसका निर्णय होगा तो बातचीत के माध्यम से होगा या अदालत के माध्यम से होगा या फिर संसद के अंदर कानून बना करके उसका निर्णय होगा। तो ऐसी स्थिति में अभी राम मंदिर पर आ, कुछ चुनाव के दौरान आंदोलन चलाने की जरूरत नहीं है। चुनाव के बाद देखेंगे आंदोलन के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो Vinay Katiyar जी का कहना था कि अयोध्या का मुद्दा और राम मंदिर का मुद्दा उत्तर प्रदेश में चुनावी मुद्दा नहीं होगा। चुनाव का सबसे बड़ा मुद्दा BJP के लिए विकास होगा। और जहां तक इन तीन पार्टियों के गठबंधन की बात है, Congress, JDU और आरएलडी के गठबंधन की बात है, तो ये गठबंधन BJP के लिए कम से कम चुनौती नहीं बनेगा, ऐसा दावा है Vinay Katiyar जी का। कैमरामैन राजू प्रसाद के साथ Raghavendra Dwivedi, News World India, Delhi.